Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग देख सकते हैं ट्वेल्थ क्लास का जो इंटरमीडिएट जो वार्षिक परीक्षा 2023 का जो एडमिट कार्ड था फ्रेंड, वह जारी कर दिया गया है। और देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट कमेंट किए थे कि सर एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। तो चलिए यहाँ पे आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ पेपर के कटिंग के माध्यम से बता दिया गया है कि इंटरमीडिएट परीक्षा का जो एडमिट कार्ड है वह जारी कर दिया गया है। तो चलिए ऐसे में काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर किस तरह से डाउनलोड करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं admit card website inter twenty three dot Bihar board Bihar board dot online dot com के माध्यम से आप लोग 31 जनवरी तक डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड देख सकते हैं, एडमिट कार्ड पर स्कूल का मोहर और प्राचार्य का हस्ताक्षर जरूरी होता है। जो छात्र सेंटअप परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं उन्हीं शिक्षण संस्थान को एडमिट कार्ड जारी करेगा। देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि आपका एडमिट कार्ड को जारी कर दिया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। और देख सकते हैं inter twenty three Bihar board online dot com के माध्यम से आप लोग देख सकते हैं 31 जनवरी तक डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड देख सकते हैं, एडमिट कार्ड पर स्कूल का मोहर और प्राचार्य का हस्ताक्षर जरूरी है। जो छात्र सेंटअप परीक्षा में उत्तीर्ण है उन्हें ही शिक्षण संस्थान का एडमिट कार्ड दिया जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं, ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि क्या सर फिर हम लोग भी डाउनलोड क्या कर कर देख सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि आप लोग डाउनलोड खुद से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा एक निर्देश निकल कर आया है जिसमें यह साफ साफ बताया गया है कि देख सकते हैं फ्रेंड, जो इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं का बहुत का बकाया शुल्क है, जिसको लेकर यहाँ पे देख सकते हैं कि भी जिसको लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने देख सकते हैं वेबसाइट पर एडमिट कार्ड को डाउनलोड नहीं किया है। तो देख सकते हैं ये सिर्फ आपका देख सकते हैं कॉलेज का जो आईडी पासवर्ड है उसके द्वारा ही आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ यह अनुमति सिर्फ देख सकते हैं स्कूल का ही दिया गया है, आप लोग खुद से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यह साफ साफ कहा है कि देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट का ड्यूज है, जिसको लेकर यहाँ पे जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति है जो देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर ही अपना ऑफिशियल वेबसाइट पर ही एडमिट कार्ड को जारी किया है, जिसको आईडी और पासवर्ड की मदद से आप लोग देख सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपका आईडी पासवर्ड नहीं है तो देख सकते हैं आपका खुद कॉलेज और स्कूल ही डाउनलोड कर कर दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ बता दिया गया है कि मोहर और सिग्नेचर ज़रूरी है एडमिट कार्ड पर। लेकिन यहाँ पे फाइनली बिहार विद्यालय परीक्षा समिति एडमिट कार्ड को जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं ये आज का पेपर है और देख सकते हैं यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है कि <clears throat> देख सकते हैं कि पिछले साल था जो कि देख सकते हैं आप लोग खुद से भी डाउनलोड कर सकते थे, लेकिन इस बार देख सकते हैं यहाँ पे कुछ दिया गया है कि परीक्षा शुल्क जमा नहीं करने वाले परीक्षार्थियों का प्रवेश पत्र, देख सकते हैं प्रवेश पत्र जारी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं मैट्रिक इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं के लिए देख सकते हैं जिनका ड्यूज है उनके लिए यहाँ पे देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने एडमिट कार्ड को रोक दिया है और यह देख सकते हैं शिक्षण संस्थान के द्वारा ही सभी को दिया जा रहा है मोहर और साइन कर कर। तो देख सकते हैं जो वार्षिक परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, जिन्होंने अभी तक परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया है, देख सकते हैं नहीं किया है, वह समिति देख सकते हैं समिति ने कहा कि छात्र हित में यह कदम उठाया गया है कि जो सेकेंडरी देख सकते हैं secondary Bihar board online dot com पर जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और देख सकते हैं एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड 13 फरवरी तक देख सकते हैं वेबसाइट पर अपलोड रहेगा। वहीं स्कूल और प्राचार्य को 25 जनवरी तक शुल्क जमा करने का आदेश दिया गया। देख सकते हैं जिनका फीस नहीं जमा है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने यह साफ-साफ कहा है कि 25 जनवरी तक लास्ट मौका दिया गया है, आप लोग फीस की फीस क्लियर कर कर आप लोग एडमिट कार्ड को ले सकते हैं। तो चलिए इसी कारण देख सकते हैं यहाँ पे जो वेबसाइट पर है वह एडमिट कार्ड को जारी नहीं किया गया है, क्योंकि देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट है, यह आईडी पासवर्ड की मदद से ही आप लोग एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं, लेकिन हमारे पास आईडी और पासवर्ड नहीं है, इसी कारण हम लोग नहीं निकाल सकते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग खुद अपना स्कूल कॉलेज जाइए और वहाँ जो प्रधानाध्यापक हैं वही आपका एडमिट कार्ड निकाल कर साइन मोहर कर कर आपको वहाँ पे प्रोवाइड कराई जाएगी। तो चलिए देख सकते हैं।
कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आज अब देख सकते हैं पेपर के कटिंग के माध्यम से साफ साफ बता दिया गया है कि इंटर वार्षिक परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जिन स्टूडेंट का शुल्क नहीं जमा हुआ है उनका भी यहाँ पे डेट दिया गया है कि 25 तक आप लोग देख सकते हैं शुल्क कंफर्म कर कर आप लोग एडमिट कार्ड ले सकते हैं। तो चलिए अब तक सबसे बड़ी जानकारी निकल कर आई है, तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।